मैं वादा नहीं, काम करके दिखाऊंगी। अगर जनता हमें जिताएंगे तो मैं वादा से पहले काम पूरा करूंगी। अगर हर व्यक्ति शिक्षित हो तो गांव का विकास यूं ही हो जाएगा, क्योंकि गांव का विकास के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है शिक्षा। हम चाहेंगे जो हमारे गांव के हर घर में हर व्यक्ति शिक्षित हो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar. मैं हूं आपके साथ दीपक कुमार राय, बात बेबाक सच के साथ। अभी हम चुनावी यात्रा में हैं और चुनावी यात्रा में हम पहुंच चुके हैं बछवाड़ा प्रखंड का वह हिस्सा जो हिस्सा हर एक साल बाढ़ जैसी आपदाओं से पीड़ित रहता है। मैं आपको बता दूं कि अभी हम मौजूद हैं चमथा 3 पंचायत के भाग संख्या 7 क्षेत्र में, जो पंचायत समिति का क्षेत्र पड़ता है। और हम क्षेत्र के भ्रमण के दौरान तमाम लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, पंचायत के मतदाताओं से भी मुलाकात कर रहे हैं और साथ ही पंचायत में जो चुनावी मैदान में जो प्रत्याशी हैं उनसे भी मुलाकात कर रहे हैं। तो आज हमारे साथ एक पंचायत समिति उम्मीदवार हैं, हम इनसे इनका परिचय जानेंगे और किस उद्देश्य के साथ यह चुनावी मैदान में आए हैं हम इनसे बात करेंगे। सर्वप्रथम BT News Bihar आपका स्वागत करता है।
जी नमस्कार। सबसे पहले तो हम आपका धन्यवाद करना चाहेंगे कि आप हमारे इस दियारा क्षेत्र में आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
आप किस पद से खड़े हैं और आपका क्या परिचय है,
मेरा नाम प्रीति कुमारी है, मैं पंचायत समिति से खड़ी हूँ।
किस उद्देश्य से आप चुनावी मैदान में हैं?
जी मेरा उद्देश्य है गांव का विकास। गांव का विकास हो, जिसे हर साल हमारे गांव में पानी के वजह से हमारा गांव पीछे पड़ जाता है, और स्वास्थ्य हो गया, शिक्षा हो गया, ये सब में हम चाहते हैं जो हमारा गांव सबसे आगे रहे, आगे हो। जो कि ये दियारा क्षेत्र है तो हमेशा पीछे रही है, बाढ़ की समस्या से हमेशा पीड़ित रही है। यहाँ के लोग को ठीक से शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते हैं, स्वास्थ्य को लेकर समस्या है। जी हम वही सब विषय में चाहते हैं जो हमारा गांव का विकास हो।
यदि भाग संख्या 7 के मतदाता यदि आपको अपना समर्थन देते हैं तो आपकी प्रथम प्राथमिकता क्या रहेगी इस क्षेत्र के लिए?
पढ़ना है सब जी शिक्षा।
शिक्षा। तो शिक्षा को लेकर आपका क्या उद्देश्य रहेगा?
जी अगर हर व्यक्ति शिक्षित हो तो गांव का विकास यूं ही हो जाएगा, क्योंकि गांव का विकास के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है शिक्षा। हम चाहेंगे जो हमारे गांव के हर घर में हर व्यक्ति शिक्षित हो।
इससे पूर्व कभी आप चुनावी मैदान में आए थे क्या?
जी नहीं, मेरा पहला बार हम यहाँ की समस्याओं को देख के ये हुआ जी नहीं, गांव का कुछ विकास होना चाहिए, इसलिए हम इस दौर में आए, इस मैदान में आए।
आपने कहाँ तक शिक्षा की है, किस सब्जेक्ट से,
जी ग्रेजुएशन साइकोलॉजी ऑनर्स
कौन से ईयर में?
2020।
2020 में। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है?
1996।
आप कम उम्र यानी आपका 25वां साल चल रहा है और आपने चुनावी मैदान में आने का मकसद कुछ तो सोच रखा होगा।
बोले तो गांव का विकास।
सिर्फ और कुछ
यस, गांव का विकास हो, बस यही, हर व्यक्ति शिक्षित हो, हर किसी के पास हर चीज़ उपलब्ध हो, हर सुविधा हमारे तरफ से पूरा कोशिश रहेगा। हर इंसान, सबसे ज़्यादा हमारा उद्देश्य है शिक्षा, हर व्यक्ति शिक्षित हो, गांव का विकास हो।
आप अपने मन से चुनावी मैदान में हैं या किसी के कहने के अनुसार?
नहीं नहीं, जनता के सबका सपोर्ट है। हर कोई चाहता है जी नहीं हम इस पद से लड़े, हम कुछ गांव का विकास कर पाए।
तो हमारे साथ आपने सुना कि पंचायत समिति पद से उम्मीदवार प्रीति कुमारी थे, जो भाग संख्या 7 यानी चमथा 3 के भाग संख्या 7 से पंचायत समिति उम्मीदवार हैं। मैं आपको बता दूं कि बछवाड़ा प्रखंड में 10वें चरण में चुनाव होना है और चमथा 3 से 4 प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं। इससे पूर्व पंचवर्षीय कार्यकाल समापन कर चुके निवर्तमान पंचायत समिति रंजू कुमारी का कार्यकाल समाप्त हो चुका है और वो इस बार फिर चुनावी मैदान में है। वहीं 4 प्रत्याशी भी चुनावी मैदान में है और यह हमारे साथ थे प्रीति कुमारी, जिन्होंने बताया कि हम अपने मकसद के अनुसार पंचायत के विकास को लेकर चुनावी मैदान में आए हैं। यदि हमें सफलता मिलती है तो हमारी सबसे प्रथम प्राथमिकता शिक्षा रहेगी। तो हम आपको बछवाड़ा प्रखंड के विभिन्न हिस्सों से अवगत करवा रहे हैं और विभिन्न प्रत्याशियों से मुलाकात करवा रहे हैं कि आखिरकार वह किस उद्देश्य से चुनावी मैदान में है। हालांकि चुनावी मैदान में आने के बाद लोग कई वादे तो करते हैं, लेकिन वादे जब चुनाव समाप्त हो जाता है, जब प्रत्याशियों को सफलता मिलती है तो वह वादे भूल जाते हैं। मैं एक बार इनकी और फिर के रूबरू करना चाहूंगा और मैं इनसे पूछना चाहूंगा कि क्या चुनावी वादे तो आपके नहीं हैं?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं वादा नहीं, काम करके दिखाऊंगी। अगर जनता हमें जिताएंगे तो मैं वादा से पहले काम पूरा करूंगी, काम करके दिखाऊंगी।
तो इनके मुख से आपने सुना, इन्होंने कहा कि मैं वादा नहीं करती हूँ, काम करके दिखाऊंगी। हालांकि यदि इनको सफलता मिलती है तो फिर सफलता मिलने के बाद या भाग संख्या 7 का क्या विकास करेंगे मैं वो भी आपको दिखाऊंगा, क्योंकि यह एक ग्रेजुएट शिक्षित महिला प्रत्याशी है और इनकी उम्र करीबन 25 साल है, यानी डेट ऑफ बर्थ 20/1/1996 है और इन्होंने पहली बार चुनावी मैदान में अपना कदम रखा है। तो आप हमारे साथ लगातार बने रहिए, मैं आपको क्षेत्र की एक एक स्थिति से अवगत कराता रहूंगा और चुनावी यात्रा में प्रखंड क्षेत्र के विभिन्न पंचायतों में मैं आपको ले जाऊंगा। तो हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए BT news Bihar. Cameraman Rohit Kumar के साथ दीपक कुमार राय की रिपोर्ट।